नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूँ अंजिना ओम कश्यप वो जो मेरे सामने मुश्किलों का अमबार है उसी से मेरे होसलों की मिनार है प्रधान्वंति नरेंद्र मोदी जी आप ही की लिखी हुई कविता की ये दो लाइने हैं आपने 400 पार वाला टागेट साइट सेक किया है होसलों की मिनार का उसी पर बाचीत करने के लिए मेरे तीन सहयोगी मेरे साथ है श्वेता सेंग राहुल कवल सुधीर चौदरी हम चार के लोगों से कहीं मिलने का मौका मिला है लेकिन ये चतुस कौन पुरा है वैसे ही चार बिखटे होते हैं कहीं प्रकार के कहावत है सब तो मैं उप्योग नहीं कर सब्सक्राइब अच्छे वाली में बोल दूगा प्रसार मंत्री जी लोग जब चुनाओं की तायारी करते है तो उमीदवारों की लिस्ट बनाते हैं वो कौन हमारा स्टार क्यांपेनर होगा ये सब गुष्णा पत्रते करते हैं लेकिन आप सौ दिन आगे का अजेंडा बनाने में लग गए है इसलिए मेरा पहला प्रशनाप से यही है कि 2014 में जब आप आए तो सौ दिन के अंदर अगर आप सत्ता में आते हैं तो सौ दिन में क्या करेंगे कौन से बड़े और सक्थ पैसले ले सकते हैं इस तो शायद मेरी कारशेलिक है हिस्सा है कि मैं चीजों को बहुत बैले एडवांस करता हूं जिए मैं संगर्षन का काम करता था तब भी मैं काफी पुर्वान उमान लगाता था कि मुझे इस समय करना है समय करना है इसलिए मैं ताइम का भी धंग से बटवारा करता हूं प्राइटी भी बड़ी आसानी से तैय कर सकता हूं मैं किसी मैनेजमेंट स्कूल का स्टूड़न तो नहीं रहा हूं लेकिन शायद यह मेरा काम करते करते डवलप हुआ है जब मैं गुझराट में था तो गुझराट में भी आप हैं आर्म तर पर जो क्रीटिक्स होते हैं या उब्झरवर्स होते हैं वह शुरू के तबके का देते हैं बहु भी जब शादी करके घर में नहीं आती है तो पहले पांस साथ-धस दिन बराबर देखा जाता है यह तो मुझे लाता है कि मुझे इसको आड्रेस पर करना चुछ है और मैं उस देशा में चला अब एक बड़ी इंट्रेस्टिंग गर्टा बताता हूं 26 जन्वर को गुजरात में भुकम भाया हूं भाहिंकर भुकम था मैं उसे में पार्टी का काम करता था कि अक्तूबर सेवन को मुझे अचानक सीएम बनना पड़ा हूं कि सीएम सपर लेकर करके मैं सीधा भुकम गर्ष इलागे में शुरा रहा रहा दो तिन रात में रही रहा देखा सब चीजिए पहले वॉलेंटेर के रूप में देखता था अब मैं सीएम के रूप में देखा कागत को जैसे मुझे बताओ 26 जनवरी के पहले क्या करो रही है अग्या कर दुनिया 26 जनवरी को देखने आएगी कि एक साल में क्या जिए मुझे बताइए फिर मैंने पूरी मशिंटे को मबलेज किया और मैंने यहां शायद 24 जनवरी को दिल में आकर प्रेस की थी और मैंने देश को रिपोर्ट कार दिया था और उस समय जैसी मेरा अनुमान था बहुत बड़ी मात्रा में मिडिया गुजरात पहुंचा हुआ था और वो मिडिया पहुंचा हुआ था जो चाहता ही था कि हमारी चमडी उधेड़ दे लेकिन बजा आप देखेंगे 24-25 जनवरी की रिपोर्ट वह वह किसी वह कुछ नहीं था और उसका एक कारण यह था कि मैंने मार्च के डेड़न को प्रिपॉंड कर लिया तो मेरी टीम का उत्सा भर गया कि यार देखे सफलता काम रेकिने हो रहा है तो मैं इसकी ताकत समझता हूं और इसलिए मैं एक सौधिन का दूसरा मैं यह नहीं चाहता हूं कि सरकार चलती है यार को अच्छी चीजा जाई कि देख लेंगे जी नहीं सरकार मुझे चलाना है सरकार चलती है इसके लिए लोगों नहीं पिठाया है मुझे देश में की चीजों को चलाना है मुझे कुछ चीजों को बदलना है और इसलिए मेरे पास तो मैंने क्या किया कि 2014 मैंने सवतिन के लिए सोचा पांथ साल की मैरन मैनिफेस्ट हो तक है आए मैं पिछले पांथ साल से काम करना है इसको ध्याना कर दढ़ा है है वेद्और पांच साल क्वामद से शायद बिस्क्लाब से ज्यादा तो मैं कह सकता हूं जिन से मैंने इन्पूट लिये हैं और मैं उनके आधार पर 47 का एक वीजन डॉक्यमेंट रहा है दो पीडी अपसोरों की रिटार हो चुकी होगी है इस पर काम करते करते काफे नए लोग आए हैं है है अब मैंने कहा मैंने चुनाव की मैंने पहले गोश्यद किए मेने पहले पुरा बड़ी समीट की तीने सभी काउंसिल की और सबी सचले मैं अब मुझे उसको पांच साल में बताई फिर मैंने पांच साल का बनाया है फिर मैंने उनको कहा अब मुझे इसमें सब्सक्राइब कर निकाल पॉइंट फिर मुझा पर पाइब कर रहे हैं तो उन्हों ने काम कर रहे हैं पैयर किया है मेरे उनके साथ बैठना भी बाती हैं मैं समय निकाल करके बैठ लूँगा तो यह तैयार है मेरा लेकि अब मेरे मिन में काम करते करते नया विशार आया है जो मैं पहली बार आपके सामने बता रहा हूँ मैं जब सो दिन का सोच रहा था अभी मैं सवा सो दिन पर सोचने के लिए मैं मजबूर हो गया हूँ और मैं उत्साहिद भी हो गया हूँ कि मैं देखा कि पूरे केंपेंड में हैं कि फर्स्टाइम बोटर को हो यू आप लगी को यानि मैं उनका पॉल्वन देख रहा हूं मैं उनके एस्पिरेशन को फिल कर रहा हूं तो मैं आधकर मैं अनॉंस करने वाला हूं कि मैं अब एक सो परचीस दिन पर काम करना चाहता ह हूं सो दिन का मैंने प्लान कर लिया है मैं पच्छीस दिन और जोड़ना चाहता हूं और उस प्यॉरली मैं यूद को चाहता हूं को आप मुझा आइडिया देजिए आप मुझे अपनी प्रावर्यटी बताएगे तो मैं पच्छीस दिन टोटली डेडिकेट करना चाहता तो सवास होगा मैं अब करूंगा कम सौसे मैं आगे बढ़ रहा हूं पच्छीस दिगा तो हो सकता है सर हमारा कारिकरम देखने के बाद ये इंट्व्यू के बाद शायद यूथ अपने आप ही आपको मैं पहले बार आपके सामने बोला हूं आप बता सकते हैं यूथ को बहु को कोई आश्वस्त हैं कि आप वापस आने वाले हैं जब बीजेपी के टिकेट दिये जा रहे थे उस समय लोग कहते थे कि टिकेट नहीं है ये निरवाचन का सर्टिफिकेट है हर जगा जो बीजेपी का सबसे बड़ा एसेट है वो आपका चेहरा है और आपका काम है आपक इतना अच्छा करके रखा है कि उनको कोई जादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है तो आप उस हिसाब से कुछ आप देख रहे हैं कि कोई लैक आफ पार्टिसेपेशन या जरूर से जादा एक शोरटी कैंडिडेट्स में या कारे करता हूं में एक तो ये जो चुनाव जीतन का फोन आया साथ सुतंबर की मिटिंग के निमेंटन के लिए मुझे जी सेवन का फोन आये तक हमें मिटिंग के ये तो दुनिया को तो पुरा वरुसा है कि ये सरकार बनने वाली है आप काफी लेट है लेकिन फिर भी देराय दुरस आये अच्छाई है जहां तक चुनाव क का सवार है मैंने एक साल पहले मुझे को काहा था भड़ी मीटिंग के कहा था की केंड़िडेट का इंतजार मत करो है अब का केंड़िडेट गोशित हो चुका है और वो है कमल है कमल ही आपका करना इस प्रकार से कर दिया है को हम कमल के लिए ही सब लोग काम कर रहे हैं मैं पर आपको आपका सबसे चुनाव है ऐसा है कभी हमने जोन में जाना नहीं चाहिए अगर यह है तो कुछ चुन होधी खड़ी करूंगा desertutioner मृफ़े में लोग सब इतना असान है तो मेहनत क्यों कर रहे हैं मेहनत मैं इसको आफसर मानता हूं जनता जनारदन के दर्शन कर रहा है उनकी भावनाओं को सभजना यही तो मेरी प्राण शक्ति है दूसरा लोक तर्म चुनाव को हमने जीत हार के सिमिद अर्थ में नहीं लेना चाहिए यह बहुत बड़ा एक प्रकार से उपन यूनिवर्सिटी होती है आपके पास अफसर होता है अपने विचारों को लोगों तक ले जाने का और आप जब डायरिक विचार ले जाते हैं तो बनifully डायरिजन आता है यहनि पर्फ्ट्ली मैसेजिंग कर सकते हैं अब जैसे काशी से गया तो मैंना काशी का मिज़ा जाला था लेकि माद गया अपना पुरा भाश्रान का विशे बदल दिया पहले मैं जाता था रसे में कुछ अलग सोथता था मैं क्योंकि मुझे लगा कि मुझे यह जो लोग है मुझे इनके साथ यह बात करनी है और मैं मानता हूँ सभी राजनितिक दरों का करतब यह हैं कि वे चुनाव का भरपूर यह काम सबने करना चैएं अब तो चाहूंगा अभी भी करें पिशाब बचे आपने बज़ातां पर बचे हैं अपने उसी सवाल से आगे बढ़ते हुए मैं यह आपसे जानना चाहती हूं कि वह कौन सी बात है कि आप जिम्मेदारी उठा लेता हैं मुझे गुजरात के दो विधान सभा चुनाव मैंने कवर किये ये तीसरा लोग सभा आपका चुनाव है जो मैं कवर कर रही हूं मैंने देखा हर जगे आप जिम्मेदारी लेकर खड़े हो जाते हैं कि मोदी के नाम पर वोट देना है क्योंकि इसमें एक डर फेलियर का भी र आप करिवार वाले लोग है आपके संतान है अगर आपका बैच्चा 90 मार्ग लाता है तो जुरू कहते होंगे नाइंटीन लाइन लाए होगे बुले 99 है सोलाना तो मुश्किल है लेकिन फिर भी जिनको ना जुरू कहते होंगे हमारे पास ऑल्रेडी 19 से 2400 थे एंडी एक र तो यह मेरी जिम्मेवारी बनती है कि हम निरनतर आगे बढ़ना चाहिए यह तो नहीं कह सकता 90 आए यार तेरे किसी दोस्कों 90 नहीं है साथ रहेंगे तो चल जाएगा तुम चिंता मत को रहता नहीं कह सकता नाइंटी है तो मैं कहूंगा नाइंटी लाओ तुम्हारे और दोस्तों को क्या है उसके आदा पर थोड़ा सोते हैं तूसरी आता है जहां तक दिम्मेवारी यह लेडर्शिप का करतब हैं जी आज देश का दुर्भाग्य है कि दूसरे के सर पर ठिकरा फोड़ दिया जाता है नेता भाग जाते हैं चमड़ी बचाते हैं यह तो देश के लिए सबसे निराशा और दुक्की बात हैं कम से कम एक इंसान है जो जिम्मेवारी लेनों को तयार है जो भागता नहीं है जो कह लेता है जी मैं यह कहता हूझ मेरी दिम्मवारी हैं और देश में राजनीतिक जीवर में हर बन में जीनेवारी लेने लोग होने चाहीए ऐसे लोग नहीं होने चाहिए जब ने सातियों कर ठीकरा फोल कर गवहाग जाएं कि ये ठुणता दी है प्रधानमंत्री जब 2014 का चुनाव हुआ उस वक्त देश में मनमोहन सिंग के खिलाफ कॉंग्रेस और EPA के खिलाफ बहुत कुछ साथ था लोग बदलाब चाहते थे वोटिंग पसेंटीज थोड़ी सी कम हुई है वोटिंग पसेंटीज के दिखलाइन को आप केसे देख रहे हैं और क्या आपको लगता है कि वोटर्स में एक तरीके से उस तरहां का एंथूजियाजम नहीं है जो कि 2014 और 2019 में उसको आप केसे शड़ी करते हैं कि कुछ लोगों यार यह जीता हुआ है चुनाओं में क्या यार यार व्राइजमेंट भी नहीं मिलेगा कुछ बेकार हो जाएगा तो यह विए कारणा मुझे आद है मैं गुजरात में पार्टी का काम करता था तो यह ने वह होगा चुनाओं और 95 पहरे का कुछ चुनाओं होगा तो उसके ज्यादा इंडीपंडेंट लड़ते लोग लेकिन भाजय पाने शुरू के अगने हम सिंबॉल पर लड़े लोगों को आधर ड़को कि जिम्बेवार इत्ता है हो लड़ते थो पीजेपी पे भी कारकर का लड़ते हैं इंडीपंडेंट लड़ते तो हम पार्टी सिंबॉल हरे दिंडीपंडेंट जीते हैं हमारे पहले दिल्ली से जो पत्रगार आते ली फाइल लेक्त है और चुनाव गोच्वाल हो उन्हें सिर्फ करते अब यह भी तैस अम्निम में हार देते चुनाव कैसे ही सब्सक्रणास कि अब इस तो मैंना का है यहार तुम लोगों को पास कि मतदान का पुल्टिकल पार्टी के पफॉर्मंट वगारी चीचों से जोड़ करके देखने बजाए यह देखना चाहिए कि लोकतंत्र में मतदान बड़ा महत्वपोर है उदासिंता लोकतंत्र लिए अच्छी नहीं है हमारा नेरेटिव वो होना चाहिए ताकि देश के लोकतंत्र मजबूस हो उसके बजाए हम उसमें से रिजन्ट खोजने लगते हैं और वो भी कथे नहीं है करक है सिरफ अब उन में लेंगें प्राइट करके क्या करेंगी सी जयो मैं नीचे जमीन पर जाता हूं और मैंने लोक बोल रहे हैं लिए तो 400 तो लेकिन आपके इस आत्म विश्वास को जोड़ दिया जाता है बहुत सारी और चीजों से भी संस्थाओं पर सवाल उठाये जाते हैं और विपक्षी दल जो आपके उपर एक बहुत संगीन आरोप लगाते हैं सरकार पर वो यह की संस्थाओं को प्रभावित किया जाता है उसमें अब डूनोज से कि जो इलेक्शन कमिशन ने एक चिठी लिखी है वो चिठी पर ही विद्वानों की डिबेट हो पुलीटीशन के लें जो एक्सपर्ट है जो इस वीशों को जानते हैं उनकी डिबेट हो और उन्होंने सही किया गलत किया क्योंकि मैं इसी के लिए कोई कॉमेंट करूं ठीक नहीं है दूसरा इलेक्शन कमिशन यह जो इंस्टिटूट है करीब करीब पचान साथ ताल तक सिंगल मेंबर रही है कभी MP बने कभी पार्लामेंट का चुनाव लड़ने गए अडवाने जी के सामने मतलब उन्होंने कैसे लोगों को बिठाया था इसका उधार ने उस जमाने के जो इलेक्शन कमिशन जो रेटार हुए जो बैठे हैं वे आज भी उसी पॉलिटिकल फिलोसॉफी को प्रमोट क कमिशन पूर्ण रूप से स्वतंद्र बना है और मैं चाहूंगा आज तक से अब मुझे पका विश्वात है अभी नहीं तो कभी आप लोग करेंगे कि भारत के इलेक्शन कमिशन के जो यात्रा है इस पर अनालिसिस हो मैं आप दूसरा कहना है है डूनिया में भारत के ब्रांडिंग के लिए हमारे पास Olag अलग चीजह है जैसे मैं जिब दुनिया को वहता हूं मेरे ए grounds टीवी चनल मेरे साथ क्या करते हैं मेरा मुझता नहीं है मैं दुनिया को बताता हूं यह मेरा देख है तो शुन करके चौक जाता है और मैं कहता हूं इतनी लेंग्विजिज में तो परिशान हो जाता है तो मेरे लिए 900 चैनल मुझे दिन रात क्या करते वो अलग दूशे लेकिन 900 चैनल होगा मेरे देश के ताकट है तो मैं दुनिया के सामने बिले भारत का इलेक्शन का भीशन भारत की इलेक्शन प्रोसेस विश्व के लिए बहुत बड़ा अज्यूबा है यह हम सप्पा करता भी है कि हमारे देश का ब्राड्निंग करे मैं तो चाहता हूं कि आप लोगों ने विश्व भर से अलग अलग मीडिया हाउस को यहां इन्वाइट करना कि चुनाओं मैं कि दो हैलिकोर्टर हुंके लिए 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 आपने अच्छा इडिया अगले बार के लिए बस सब्सक्राइब इससे आपका भी एक ग्लोबल बनेगा जैसे इस बार हमारी यहां कई पॉल्टेकल पार्टी के लोग आए दुनिया बर से कुछ ऑबजर्वर के रूप में लोग आते हैं देखने के लिए आते हैं सच मैं भारत का लोकतंत्र का उस्व भारत के सामाने मादमी के लोकतंत्र जैसे और कितना बड़ा मैनेजमेंट है जी लाखों लोग लगते हैं और समय से मां यह अधिवूत काम है जी यह बहुत सब्सक्राइब करें यह एक बहुत बड़ा एंदुस्तान का चाहिए हमने गर्व करना चाहिए तो आपने आज तक हलिकॉप्टर शॉट देखा कि नहीं देखा मास समय नहीं मिला मुझे देखा नहीं लेगा मुझे चिंता जुरूर आटी थी कि कि कुनी आपाथा पी में अच्छे हली को तो मिलेंगे नहीं मिलेंगे आपको लेंडिंग करने मिलेंगा मुझेगा नहीं मिला और को यूओने हो रुखावत हो जाएगी वेधर प्रॉब्लेम हो यह सरराल नहीं जी बड़ा कठी है आप नेरीटिव की बात कर रहे थें सर जैसे जब भी आप चुना अब उस पर भी एक दूसरा निरेटिव है अब लोग कहते हैं कि ये one nation one dress हो जाएगी, one nation one food हो जाएगा, one nation one language हो जाएगा और उसका एक आगे ये है कि अब one nation one leader हो जाएगा और हम उसी तरफ बढ़ रहे हैं क्या कभी आपको अफसर मिला है क्या कि ऐसा जो बोलते हैं उनको जड़ा काउंटर सावल करें एक अज़ बार तो पूजी है कि आप ये नेरेटिव लाहे कहां से कंभीर बात बता रहें उनको बताएं कि आपने यूशी सी पढ़ा है क्या यूशी होता क्या यह तो तो आपके जिम्मेवारी बनती है मुझे जवाब दे करके देश को बताना या आप भी तो थोड़ा है वंबर जिए जिनके मन लेकिंगे लेकिन कम से कम इस देश के पाद एक्जाम पर है गोवां में यूशी सी है मुझे बताएए क्या गोवां के लोग एकी प्रकार के कपड़ पहन धेते हैं क्या मजाग बनाके रखाए यूनिफरम सिबिल कोर इसका इसका वो लेना देना ही नहींगी भारत की सुप्रीम कौट ने कम से कम दो रज़न बार कहा है कि इस देश में विसे से लाओ मुझे याद है कि मैं शायद एकता हैत्रा में जब चला था परन्या कुमारी से कश्मीर जा रहा था और महाराष्ट मैं साइद और रंगावाद मुस्पावर्देश हैं हमारा जो बरत का साम का जो कारकम था उसमार चीली का कोई बाजार है सब्सक्राइब करते हैं और डाक्टर जोशी जी को उसकी एलर्जी है तो वह इतनम से बिमार हो गया है जैने बड़ी हालोत खराब हो गया जिनकी जी जान नहीं रहा कि वहां हम कारकम करें नहीं करें तुम फरा मोर्चा मुझे समालना पड़ा मैं तो बहुत जुनिया साथ तो फिर वहां मैं जा रहा था मारा रख स्कूल के बच्चे सब्ड़कर मैं नेका रफ रोकों में बीशे बात करते हैं तो मैं बच्चों के साथ बात को नेगा साथ उसका वीडियो कहीं उपलब दोगा उसका बच्चों को बताओ भाई आपके परिवार में पांच लोग है बड़ी भाई के लिए आपके माता पूता एक नियम कानून रखते हैं दूसरे नियम कानून रखते हैं तुने अने बच्चों ने एलीफ़म समझ और यह आठफी नहीं के बच्चे थे जो मेरे देश के महारच्फ के टियर टूट ये भटक्षे समझते हैं। तो देश के नेता नहीं समझते हैं। सब मेरी मनमे सबस्क आएज एly可愛 निर झुटिव और निरटिव को इंसान नहीं कट्लाता है! माप करना इस देश के मीडिया हाउस का गैर जिम्मवार भ्यवार है जो ऐसे गलत नेरेटिव को बल देता है एक आदमी कि क्या टाकत है जी बोलता रहेगा कौन-कौन पूछेगा जी कि यह देश का देश के लिए यह कि पुलिटिकल पार्टी का विश्य नहीं है जी देश के संविधान में लिखा हुआ है कि भारत को उस दिशा में जाना चाहिए क्या उस समय के हमारे लोगों को यह था कि सबको गुलाब लगाना पड़ेगा इसलिए उसी से आने वाला था संविधान सभा में यह आया था नेरेटिव में अब देखे जैसे यह एक नया चल पड़ा कि संविधान बदलने वाले हैं और यह अचानक से उन्होंने कहा और व सिर्फ पहले यह पूछ रही जी यह समिधान सवाल यह पूछना चाहिए चरचा इस देश में सबसे पहले समिधान के साथ खिलवार किस ने किया पंडित नहरू ने किया पहला समिधान में उन्होंने जो अमेंडमेंट लाए वो फ्रिडम ऑफ पीश को रिष्टिक करने वा सब्सक्राइब कर दिया तो देश में दोलंच चला तो उन्होंने इमर्जन से लगा करके सारे अख़वारों को बन कर दिया मर्जन से का एक फाइदा हुआ हरुणपुरी को इंडिया टुरे का जन्म हुआ जो भी फाइदा हुआ हुआ भूक रोजी रोटी का सवास है उस्वाई इंडिया चुड़ें जन्म हुआ उसके बाद उनके बेटे आये, सहावानों का जेजमेंट आया, उन्होंने सुप्रियूम गौड के जेजमेंट को लट दिया, वे समयदान को बदला उन्हों ने, फिर उन्होंने एक कानून लाए, जो कानून था, मिडिया पर रिस्ट्रिक्शन का, देश भर में विपक्स थो करना पड़ा, फिर उनके साथ बेटे आये, तो रिमोट कंट्रोल से सरकार चल देए, रिमोट कंट्रोल सरकार गई, प्रदान मुत्री भी से पदपर, सम्विधान की कोग से सरकार बनी थे, सरकार मुझे पसंद है नहीं पसंद नहीं चलता है, वो बारत के लोक तंतर के द् केबिनेट बनी इसे, उस केबिनेट ने एक द्नेने किया, और एक साहजादा प्रेस्पंपन बुला करके केबिनेट के द्च्यां उड़ा दीता है, उतना ही नहीं केबिनेट फिर अपने मुद्दे को रिवर्स कर देती है, इसका मतलब यह हुआ, कि एक ही परिवार के चार लोगों ने अलग-अलग समय पर संविधान की तज्चियां उड़ा दी है, उन लोगों को संविधान के लिए इस प्रकार की गंदी हरकते करनेता जमाना चला गया, और इसलिए मैं आज दंके के चोट पर लोगों को कहता हूं, कि मोदी जिन्दा है, तब तक जो संविधान सभागी मूल भावना है, कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा, मैं इसके लड़ाई लड़ूँगा, मेरी जान खापादूँगा मैं इसके लिए, धर्म के आधार पर आरक्षन, धर्म के आधार पर आपने देश को बाढ़ दिया एक बार, अभी धर्म के आधार पर करूंगा उसके लिए मैं अपना जीवन का पाऊंगा मोदी जी इस चुनाफ के दौरान और उससे पहले भी विपक्षी पार्टियां यह आरूप लगाती हैं कि लोगतंतर हिंदुस्तान में खत्रे नहीं इसको आप कैसे देखते हैं कि मतलब यह कहा जाता है कि लोग आपसे बहुत डरते हैं इस तरह उनको लग रहा है कि देमोक्राइटिक बैक्स्लाइडिंग हो रही इसको आप कैसे देखते हैं कि पार्लामेंट के अंदर डिबेट करने के लिए बार-बार हम कहने आए यह लेकिन कि इनको लगता है कि हमारे पास कहने को कुछ है नहीं कि कहने वाले भी लोग नहीं है इनकी जितने नए आए एंपी आये है वो आके मुझे कहता है कि आप वाले के पांट साल बरबास हो गए हम एक शब्द बोलनी पाए हाउस में कि मैं उपोजिशन की बाद कर रहा हूं मैंने कभी उनके नेताओं को कहा मैं आपको करना इसा करो एक घंटा आपके यंग जो फरस्टाइम एंपी है उनको मुखा दो फिर डिस्टब करो बाद में करो डिस्टब इनको जीवन पर मैं कह चुगा हुझा मेरी कोशिश रही है कि लोग कुछ करें लेकिन दुर्भाग यह है कि कॉंग्रेस का यह परिवार वद्व के लिए लोगतंतर मतलब भुंग का सत्ता में हो ना है वह आज भी स्विकार करने को तयार नहीं है कि दस जोजार चल्दा सेश देश में कोई दूसरी सरकार देश केमें चुनी है कि को दुसरा प्रणामंत्री है जो देश ने बनाया है मन से स्विकार नहीं कर पा से और इस लिए वो हर जगाव उनका उनके मैनिफेस्टन से अगार आप implement कर रहे हैं अब उनको बूरा लग रहा है उनकी कहीऊ ही बाते हैं । तो हम कहते हैं आप कर रहे हैं अच्छी बात है हमें मुखा नहीं मिला प्राणव मुखर जी कहते थे कि मेरे साथ जो नहोंने काम किया कितना इंस्टिटूशन की कि प्रतिष्टा में बढ़ाई सुप्रिम कॉट मुझे बताइए उपर से लोग कहते हैं कि सरकार की सुप्रिम कॉट में कुछ चलती ही नहीं है और उसमें हमारा हम लोग एबिलिटी के लिए क्वेस्टन किया जा रहा है इसका मतलब पहले कुछ लोग जो जूड़ी सेरे को मैंनेज करते थे और वो इंस्टिटूशन ठीक थी मैं मानता हूं मुझे क्यों मैनेज करना चाहिए कानू का काम करेगा प्रदानवंत्री जाच एजनसियों को लेकर आपकी सरकार पर लगता है विपक्ष चिलाता ही ट्रीका यह तरीका है जैसे मैं कहता हूं कि परिवारवादी पार्टी तो हमारे मिडिया के लोग मुझे सवाल क्या पोछे कि राज्णासी का बेटा भी को है दूनों में फरक है कि हम मुद्धों को इस परकार से डाइवर्ट करने की मदद मिडिया कम्से कम इन को ना करें मेरा आग्रह रहेगा कि मैं जब परिवारवादी पार्टी कहता हूं उसका मटलब है कि पार्टी आपड़ फैमिली बायते फैमिली फॉर्ड़ फैमिली किसी परिवार के दस लोग अगर पॉब्लिक लाइप में आते तो बुरा है समय नहीं मानता हूं चांड इड़ी जो कदम उठाती है वो कदम आप मुझे बताए कि आज से भी साल पहले खबर क्या रहेते थे ब्लैक मार्केट पर सर्च हुई रेड हुई है इतना चीज पकड़ी इतनी चीनी पकड़ी गई है अब वो खबर आती है क्या नहीं आती है क्यों क्योंकि उस समय उस इंस्टिटूट में जो भी काम किया जो कानून नों बढ़लावाया टैक्सेशन परिवरता नाया तो ब्लैक मार्केट की दु ब्रस्टाचार भी जा सकता है क्यों अगर उसके पास जिसकी काम जिम्मेवारी वो काम करें तो सच मुझा पूछना चाहिए कि 10 साल तक इडी को इतना पगार दिया उन्हें काम किया क्या बहुत चार से 2014 काम क्यों नहीं किया उसकी डूटी है मुझे बताईए रेलिवे का टिकट चकर है तो टिकट चेक नहीं करेगा तो रखने की क्या जरूते हैं उसी काम के लिए हो आप अगर मिडिया में है आप अगर मोदी का जन्ना लेकर करके भक्ति पूर्व गुमते रहेंगे तो आपको कौन आज तक बना रखेंगे कल निकाल देगा आपका काम है दस च दो हजार चाहर से चाहुदा व्यवस्ता तो यही थी कानून वही था मैंने कानून नहीं बटला है मैंने इड़ी बनाई नहीं है उन्होंने बिलकुल निकमापन किया कोई काम किया नहीं सिर्फ 34 रूपिया 35 लाग 34 रूपिया जब्ट किया कि दस चाहर में हम दो भी पक्ष में किसने रोकाता में मेरी सरकार ने बाइस सो करोड रूपिया पकड़ा है नोटों के धेर आपके टिवी वालों ने दिखाए है जी बंगाल जहार करें उस इड़ी को उस इड़ी को आप कैसे बतनाम कर सकते हो जी MP के घर से मिले हैं पैसे हैं आप कैसे हो कर सकते हों मुझे बताइए कही Bowl अगर डंस की बहुत बड़ी में खेप पकड़ लेता ऺंगा तरी में इसका पकड़ गूराज है क्योंтовें करनेगा यह क्यों सब पे बराबरी से हो इंडाउ words और कोई यही होना चाहिए लड़ाई प्रस्टाचार के खिलाब है देश में प्रस्टाचार खतम होना चाहिए और यह देश का बहुत विनास कर रहा है जी बहुत विनास कर रहा है मुदी जै कुछ ऐसी पार्टियां भी आजकल दिखती है जिसे उडिसा आंधर प्रदेश हम देखें बहुत शिद्दत से चुनाओ लड़ते हैं आप लोग विधान सभा चुनाओ हो लोग सभा चुनाओ हो बीजेडी वायसर कॉंग्रेस सब भारतिय जनता पार्टी के खिला मैं हमेशा कहता हूं चुनाओ पीन याद चार मेने के लिए होना चाहिए पांच साल राजनीती नहीं होनी चाहिए है हमने चार साथे-चार साल मिल बैट करके जहां में निकत आसे हैं आकर के देश चढ़ाना चाहिए छे महने चुनाओ है लड़ लो पुरी ताकत से लड़ एंहानमें आजकित अब आपने देखा होगा फ्रैंडलि मैच होते हैं खेल गुज में के लियुज में लेकिन जब पर आक्शली धोता है सब आमने सामने हार जीची सप्सॉत आप हम पहले तो टेस्ट मैंश होती थी उसके पहले तीन दिन की एक वह तीन दिन का रहता था था कि खिलाड़ी को जानते वगरे यह कुछ में तब स्पोर्श्मन स्पिरिट सब्दें पैदा हुआ है राजनीती में भी मेरा मत है चार साड़े-चार साल मुद्दों के अधार पर देश हित में अब लोगों चलना चाहिए तो आप थर्टर में कमिट कर रहे हैं वान नेशन वान इलेक्शन सा ऐसा है कि मुझे बड़ा धर्द होता है कि जब एक राज्य का चुना हो रहा है और देश का प्रधान मंत्री है उस राज्य में जा करके किसी भी दलगाव उस मुख्य मंत्र के खिलाब भाशन कर रहा है अब मेरी मजबूरी है कि मुझे उस राज्य में जा करके बोलना पड़ रहा है पॉलिटिकल कंपलसर है अच्छा होगा एक साथ चुनाव है तो जो भी बोलना है सब लोग बोल लेंगे उसमें से फिर जो भी अमरूट निकलेगा निकल करके आगे पढ़ेंगे फिर लॉजिस्टिक खर्चा कितना होता है मैं जब गुजरात में था हूं तो यह इवन मनमौन सिंगी के सरकार उनके समय इलेक्शन कमिशन सबसे ज्यादा अफ अपर असी मेरे अफसर चली जाते थे और साल में करीब करीब सो दिन किसी चुनाओं में लगे रहते थे मैं कहता है मेरा राज्य इतना अक्टिव राज्य है मैं असी लोग चले जाते में करूंगा कैसे यह बंद करो आप मैं अब्जर्वर नहीं दूगा लो तो उनके पारीज दिन तक सबको वेकरशन मिल जाता है जब मौच करते हैं छे साथ में देश इतना बड़ा देश रूप जाए कैसे रूप होता है इतने बड़े देश में बहुत तरह संकत है पहले भी हमारे देश में लेक्शन नहीं ठाजिए यह 67 बाद आया तो अभी कमिशन में कमिशन के रिपोर्ट आई है रिपोर्ट का स्टड़ी कर रहे हैं स्टड़ी करके उसमें एक्स्नेबल पॉइंट आएंगे हमारा यह इक कमिटमेंट पॉलिटिकल कमिटमेंट नहीं है देश की लिए बहुत जरूरी है यह रोजगार बनाम लाभार्थी एक बहस यह भी दे को कह रहें कि हम जादा अग्रेसिव आक्रमप तरीके से बेरोजगारी के मुद्दे को डील कर रहे हैं यह कॉंग्रस का दावा है बनाम बीजेपी बनाम प्रधानमंत्री नरेंदु इस पर आप अगर वो इतने इमानदार है जहां उनकी सरकार है वहां उनकी मूह पर ताला क् हुआ कि दूसरा अगर सरकार का रोजगार का जिमारा मेरे हख़िए पर अगर आप बादा पूरी करने के बहुंग कर दो 이제 मेरे हिसाब से रोजगार के जोойдगालां हुआ है माइक्रोफाइनस के कारण जो रोजगार उपलब्द हुआ है केंद्र की दस बारा जो युजना ऐसी है जिसके अधार पर उन्हों एक घर बनता है तो कितने परसन अवर्स रोजगार मिलता होगा पहले मैं अवर्स कहते थे जैंडर नीट्रल दुनिया हो गई तो परसन अवर बोलते हैं तो प्रक्रोड परसन यह उनका हुआ है यह नहीं अपने जन्रेट हुई है अभी आकड़ा बहुत बढ़ा है इसके इस साह版 से देखें तो अब मुझे कोई बताएं कि पहले अगर 100 किलो मेटा रोड नहीं कि इस फेरी इतने अगे पॉंटे टेर्फोर जरीब में गरता है ग्यारा करोड ट्वाइलेट बने हैं फाइव जी दुनिया में सबसे तेज गती से रोल आउट हुआ इसके लिए इंट्रास्ट कर लगता है ऐसा नहीं बढ़ता है कि फाइजी टावर लगते हैं उसके लिए छुटी-छुटी चीज़े बनाने वाले लगते हैं इसका मतलब क इन सारी चीज़ों को जोड़ेगे पीएफस का अकड़ा तो बिल्कुल हकिकता गायधार चैसात साल में 6 करोड नए जौब यह आपको ओन रेकॉर्ड मिल रहे हैं इपीएफों 10 साल में कबर होने वाले लोग में 167 परसेंट इतना बड़ो बड़ोतरी हुई है अब इसको म मानेंगे यहाने इन्फासे का मुद्रा लोन करीब 43 करोड लोन अलग रग कुछ लोग रिपीट होंगे उसमें 70 परसेंट वो हैं जो पहली बंगर रोजगार कर रहे हैं अब एक आदमी किसी एक को तो रोजगार देता होगा कुछ कारोबार चला होगा एक को तो देता हो यह सब ऐसी हवाबाजी थोड़ी होती है इसी मैंने हमारे देश में तो मुसिबत यह हैं कि रिकूरूट् प्राइजमेंट निकलेगा डिपार्टमेंट मांगेगा फाइनांस अब यह उसकी प्रक्रिया किसी व्यक्ति तक पता करेंगे नोक्री आने वाली है उसके पहले एक साल लग जाता है मैंने इसको इतना छोटा कर दिया है आज धाई-तीन महिने में फाइनल हो जाता है कि लोग होते हैं आप जैसे आप हैं आपके पास यहां काम है तो उसके साथ वह बेरोजगा है को यह भी एक बहुत बड़ा रहता है तो धन्मंत्री जी हाली में अंतराश्ट्री अर्थ शास्त्रियों की एक रिपोर्ट आई टॉमस पकेटी की जिसमें उन्होंने कहा कि भारत में इंकम इनिक्वालिटी बढ़ रहे हैं यानि कि जो लोग अमीर हैं वो और अमीर होते जा रहे हैं जो गरीब हैं वो और गरीब होते जा रहे हैं कि भारत की इकनोमिक ग्रोथ इस वक्त के शेप्ट है कि ऊपर लोग अमीर हो रहें और नीचे लोग गरीब हो रहें आप इसको कैसे देखते हैं जो सब कर सब्सक्राइब इस नियुक्त मत इस देश में पहले तब आये तो दिरे दिर होंगे तो दिरे दिरह राद यहाँ तो यहाँ है तो सब यहाँएंगे थोड़े यहाईए गे वो नीचे वालों को लाएंगे, थोड़े उपर आएंगे, ठोड़े ओर उपर आएंगे उनको लाएंगे, एक प्रोस्तास होती है, और इसलिए या तो हम जिक्ताए करें, कि हम सब गरीब रहना चाहते हैं, हम में कोई जरूरत नहीं है, अगर हरे को भ बढ़ेंगे, कल 100 बढ़ेंगे, फिर 500 बढ़ेंगे, अब हो रहा है, आप पहले स्टार्ट अप हमारे देश में कुछ सैक्ड़ों थे, अच्वालाग स्टार्ट अप है, तो प्रगत भी हो रही है, पहले हवाई जाहाद में बैठने वालों किसे इतनी थी, आज एक हजार है, आज हिंदुतान में सरकार के और प्राइवेट गिने तो करीब 600-700 भाई जाहाद है, नए एक हजार है, हावाई जाहाद, मतलब की प्रोस्परेटी बड़ी है, आज मुझे बताईए, बद्रिनात के जानात वगरे यात्रा हैं, यह लोग जा रहे हैं, वो पैसे कहां से जा रहे हैं, अगर पांच ही अमिर लोग होते हैं, तो इतनी शादिया विज्वेश हो में कैसे करवाते हैं भारत के लोगों, और इसने मैने तो कहां भेडी इन इंडिया, फिक्स प्रोस्परेटी आ रहे हैं, तो लोगों को लगता है, यहां जाएंगे, उनको लगता है, मैं नहीं देखा नहीं, और कहता है, मुझे सिंगापर देखना है, तो यह हमें सित्याओं को सही तरीके से देखना चाहिए, डर के मारें बहुत लोग इंडिया में शादी कर रहे हैं, बोदी जी को रिपोर्ट चली गई, शादी विदेश होई, डर के कारां कर रहे हैं, व और बोले मैंने तो आई के लिए में हिंदुस्ता में शादी चोटी चोटी जगें बड़ी अच्छी है, आपके आइडिया के बाद सब जा रहे हैं, डेस्टिनेशन वेडिंग काश्वीर में हो रही है, मैं बताता हूं जी, मेरे हाँ बद्रिनात के जारनात में उनकी बड की, काँ रहूल, हमारे उनकी आपके वाले रही है, आज सौर पॉम है, लेकिन मैं दूसरे ऑले रहूल के भी बात करता हूँ, अ अब दूसरे याले रहूल जो है, वो औरे आपकी जो च्छवी है, वो है गरीबों के मसीह की चवी, हमने देखा महलाएं कैसे रोने लगते है जब आप जाते हैं, गरीब महिलाएं कितना सुसेट करती हैं, आपकी जो योजनाएं भी हैं, वो सब 25 करोर लोगों को आपने गरीबी रिका से बाहर होता है, लेकिन जो आरोप दूसरे वाले रहु लगा रहे हैं आपके उपर, वो है कि आपकी बड़े बड़े उद्योग प प्रब्लम यह है, कि यह बोज में दबा हुआ परिवार है, नहरु जी को गालिया पढ़ती थी, बिल्ला ताटा की सरकार, बिल्ला ताटा की सरकार, पार्लामेंट मुद्यत ने कि तो ताटा बिल्ला सरकार, ताटा बिल्ला सरकार, ताटा बिल्ला सरकार, नहरु जी लगात और सुनते आए थे अब इस परिवार के प्रॉब्लम यह है कि जो गाली मेरे नाना को पड़ी मोधी को पड़नी चाहिए तो वो सब चीज़ पूर अफिल क्यों लाए बुद्धा अफिल नहीं था उनको लगता कर अफिल करूंगा तो इसलिए वो लाए पये से सइकोलोजिकल प्रॉब्लम है इस चुना उनको लगता करम मुदित तीस्री बार हो गया तो मेरे पिताजी की को इज़ेड नहीं की दादी की इज़त नहीं रहेगी यह तो नहरू के बराबर हो जाएगा वो हर चीज उसी से कंप्रिजन करते हैं और इसलिए गालिया यह सब उन्होंने कहीं से उधारी लिवी गालिया है जो अब दूसरा बात है मैं लाल के लिए पर से बोलता हूं जी मैं शर्माता नहीं हूं मैं लाल के लिए से बोलता हूं इस देश में वेल्ट क्रियेटर्स की इज़्जत होनी चाहिए मेरे देश में जो एक स्रक्षम लोग हैं जो सामर्दमान लोग हैं इनकी प्रतिष्टा बढ़नी चाहिए मैं मेरे पंदरा आगस के जो गेस्टलिस होता है उसमें मैं फिलाडी जो एक्टिवर्स हैं उनको बिठाता हूं अगर देश एकिवर्स की पूझा नहीं करेगा देश का महत्मा इस नहीं करेगा तो मेरे देश में पीेचरी करने वाले लोग कहां से निगलेंग的话 साइंटिस कहां से निकलेंगे जीवन के हर शेत्र में एकिवर्स की इजट होनी चाहिए आगर कल आज तक गलोबल चैनल बनता है तो मैं सबसे पहला हूँ ताली बजाओंगा जी मुझे मालू मैं आज तक मेरे साथ क्या जरूं करता है लेकिन मैं उसकी ताली बजाओंगा क्यों मेरे देश की आज तक ग्लोबल हुआ मुझे तो दूख है जी कि CNN BBC और जादी के 35 साल होगे मेरी ग्लोबल चैनल अलजजीरा रातोरात आए और ग्लोबल चैनल बन जाए अब कोई कहेगा तुम तो अरुन पूरी बड़े धनपती की मदद कर रहे हो मैं धनपती के मदद नहीं कर रहा हूं मेरे देश का गर्वा है मेरे देश की मल्टिनेशनल कंपनिया क्यों नहीं होनी चाहिए दुनिया के मेरे देश की कंपनियों की दुकाने क्यों नहीं होनी चाहिए दुनिया के लोग रोजगार के लिए मेरे देश के शर्मात्य का वह भाई हां वे माने किये तो फासी पर लटका तो गलत तरीके से दिये हैं तो फासी आधे लेकिन मैं मेरे देश में बे देश के उजवल भॉष के लिए जितना मैं। मेरे स्रामिक के पईसव कुछiosis बाध मैरे लिए पुजी प॥ी पती का पैसा हो करने वालों का दिमाध फ।क्राइब करने वाले का पसीना हो थिटीन ओकि परीबार के रूप में देखता हूं सब जा कर कि विकास हो तो पर यह पैस्यों कि बात आप है तो मैंने श्मीत पत्र किया इस मुद्दे पर कि यह जब्त करता है पैसा वो पैसे जाते कहां और बड़ा दुख हुआ जानकर कि वो जब लेने वाला भी कुछ बताता नहीं देने वाला भी नहीं बताता है लिकिन ज्यादा कर निर्दोष्ट लोग है जैसे बंगाल में शिक्षकों की भरती में पैसे गए तो पता है कि इस आजमे को नोक्री मिली उसके पास कुछ नहीं और उसने बेचाने नियहां से करी लिया या आपने जमीन गिर भी रखी ज़र गर गिर रखा और उसमें सी तरह पैसे दिया तो ट्रेल है तो अभी हमने काफी पैसे जबत किये हैं प्रोटल प्रॉपर्टी कोई हमने सवालाग करूर की चपते की है बहुत बड़ी सवालाग करूर तो मैं इस पैस्वकुम को अब जैसे केरल मैं साथ कॉम्मिनिस्ट पार्टी एक ऐसा रेकर चलाती है यह बड़े इमांदारी के ठेका लेकर गुम रहे हैं कोपरेटिव नेट द्रस्राइथ है की बेटी बड़ी होगी तो चाजी के लिए काम आएंगे बेटा बड़ा हो गएंक कंड़ा बढ़ा एसे लोगू होते हैं इन्नोंने क्या कि इन पैसओं को अपने नीची बिज्नेस पार्टनिसिक्स के नाम पर माड़ दिये और हजारों करोर का गफला उन्होंने किया है बैंकों में को प्रॉपरेटी में को यह के आपके लिए ब्यादे वो केरल फाइल को लेकर करके तो आप लोग डरते हैं लेकिन इसमें काम कर सकते हैं साथ अब उसमें ट्रेल है कि पैसा इसने रखा और इसका डूबा अब हम प्रॉपरेटी जब तक कर गया है मैं चाहता हूं को मैं उस प्रॉपरेटी से कैसे कैसे और जो संपति उसको आक्शन करके वो पैसे मैं कैसे लोटा हूं अब तक मैं 17,000 क्रोन रुपी लोटा चुका ह भीट जो जिसका ट्रेल मिला अब उलालु जी ने अगरीब लोगों को जॉब देने के बचले जमीन लिखवानी और लियू है तो ट्रेल मिल रही है इस की जमीन गई इस तरी को गई इस तरी को नोक्री मिली अब हमने जब्त किया है हम उसका वाक्षिंट करके उस गरीब को जमीर वापिस करने के लिए मैं सोच रहा हूं तो मैं दिमाग काफि लगा रहा हूं इस में क्योंकि कि यह मेरा मज़े मन से फिर होगा है यह गरीबों का पैसा है यह लोगों ने अपनी पदकाउद रूप्यों करके लूटा है इनको मिला के बार कानूनी बदलाव करने पड़े का दोर करूंगा मैं अभी सब मैं लीगल टीम की मंदर ले रहा हूं मैं जूडिशरी के लोगों से मैंने का मैंने कुछ रास्ता बताओं मुझे पड़े रखने से क्या मतलब है पैसे हमने जो न्याय सहीता नहीं लाए है उसमें कुछ सुविधाय हम लाए है और वह कानून एक तो ऐसा बना होगा है अब पुलिस थाने में रखा है बारी साही भीग गया है तो मच्छर मक्री अधेर हो गया उस रास्ते से बुझना मुझेल हो गया अब कानून यह कहता है इसको आफार डिस्पाजब नहीं कर सकते तो तब से मेरे उन पेटा कानून पदगा चाहिए पुलिस थाने म आपने अभी बात की कि अगर किसी ने रिश्वत में जमीन ली है तो हम काम करेंगे कि उसको वापस मिले लाभार्तियों का आपका एक बहुत लंबा चौड़ा स्कीन चल रहा है लाभार्तियों को जब मिलता है फायदा तो हिंदू है मुसलिम है कि समुदाय का है कोई नहीं क्या जरूरत है यह विपक्ष बार-बार आपको इसी मुद्दे पर घेड़ता है विपक्ष का कहना है कि आप जो चुनावी क्यांपेंड करते हैं उसमें आप हिंदू मुसलिम यह यह बहुत ही अच्छा सवाल पूछा ने मैं ठीक से बताना चाहता हूं दर्शकों को होता कहजी आपने पूरी तरह सामप्रदाइग एजन्दा पर चले और मैंने उसको एक्सपोज किया मैंने उसके दज्जियां उड़ाई मैंने उस पर आरोप लगाए है तो जो मूल बाती उसको उनकी एकोसिस्टिम हटा देती है और आप लोग इस एकोसिस्टिम के इतने प्रि मेरी बाद को लेकर के चलाते हैं तो आपको लगता है मैं मुसल्मान मुसल्मा बुला बात यह नहीं है जी मुद्दा यह है कि उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है कि अब वो कांट्रेक सिस्टिम में भी माइनोरीटी को लाएंगे ठेका माइनोरीटी को दिया ज परता है चुकि मुझे अलपसंख्यक बोलना पड़ता है तो आप मिनिंग निकालते हैं कि मैं कुछ हमला उन पर कर रहा हूं मैं उन पर हमला नहीं कर रहा हूं मैं उन पर कर रहा हूं जो भारत के सेकलरिजम की दज्जियां उड़ा रही है जो एपीजमेंट का पुलिक्स क कि सम्विधान की भावनाओं को नश्ट कर रही हैं और मेरे पास सबूत है कि मैं नहीं करता हूं क्यों मैं कहता हूं अगर मान दीजिए एक गाउं में 700 लोग रहते हैं फलानी स्किम के सो लाभारती है तो मेरा हरता है उन सो को मिलना चाहिए फिर इज जाती है उज जाती है नहीं हाँ हो सकता है किसी को सोंबार को मिलेगा किसी को बुदवार को मिलेगा किसी को जन्वरी को मिलेगा किसी को जुलाय में मिलेगा लेकिन हकदार जीतने हैं सब को मिल आप पूरी डिवेट देखिए हमारी तरफ से हमने न कहीं हिंदु मुसल्मान किया है उनके मैनिफेस्टों को समझाने के लिए को हम समझारेंगे ऐसा अब उसमें हम संकोच नहीं करते हैं हम मुसल्मान बोलेंगे तो पता नहीं हम पर थपा लग जाए न बोले मैं मुसल्मानों को समझार पर उन्होंने देश तो ले लिया है स्वाइब क्या वो देश मद्रे साव सरसे चल जाएगा जा क्या से किक MICHAEL doen को ढुक्त नहीं चीह संहें था पूड़ आप अप इनजीनियर हैं तो आप drifting लेनी पढ़ेगी है मैं मुसंवार मान को एक कि हें और भूट करने वाली आदत है देश में इसकता पाने के लिए करो वो नहीं सकते और मुझे ऐसे सत्ता नहीं चाहिए जो मेरा देश को बरबाद करें ऐसे सत्ता मुझे विरोधी होँ ऐसा अगर आप मुझे लेबल लगा देते हैं तो वह आपकी मजबूरी है मेरी मजबूरी नहीं मैं कुछ ऐसा लेबल लगाने की कोशिश कश्मीर को लेकर भी की गई थी जब 370 हट आये गया था मुद्यजी 2014 से पहले भी मैंने कश्मीर कवर किया है उसके बाद भी किया है और केवल एक शहर और डाउन टाउन नहीं बलकि बॉर्डर्स तक जहां पर लोगों ने लगा कि वो इंक्लूसिव हो रहे हैं वो जुड़ रहे हैं मुख्यधारा के साथ फिर 370 आया उसके बाद से पत्थरबाजी नहीं हुई हरताल नहीं हुई श्री नगर में क्या कमाल की वोटिंग इस बार हो गई पर एक बहुत बड़ा धड़ा है जो कहता है कि बताइए हमसे राज्य का दर्जा ले लिया है आप जम्मु कश्मीर की जनता को कुछ कहना चाहेंगे पहली बात है कि मेरे इस चुनाव में आपने सवाल पूछा होता सवाल भी पैदा करता हूं जवाब भी देता हूं इस पूरे चुनाव में मेरे लिए संतोष की पल कौन सी कि मेरे लिए संतोष की पल है स्री नगर का वोटी क्योंकि इस नहीं इस बात को थपा मार दिया कि मेरी नीतिया सही है मैं कोई डिस्क्रिमेर्शन नहीं करता हूं मेरी सरकार धर्म के आधार पर बेद्वाव नहीं करती है जहां तक राज्य का धर्यका हमने पार्लामेंट में प्रॉमिस किया हुआ है और हम उस पर कमिटे हैं हां हम सफल होना चाहते हैं सफल विल्टे कर पावर में नहीं स्थीतियों में और पहले हम पर क्या गालिया पड़ती थी आपने इंटरनेट बन कर दिया है चाहर हो लाम ब्रिया में हम जाते हैं मीटिंग में तो आप लोग मिलते थे इंटरनेट के दिया कौन सा लोग कंतर है गालिया खाई लेकिन मेरे कश्मीर का भणा मैंने किया है मैं दूर का देख सकता था आप चोभीश गंटी चैनल के लिए देखते थे मैं देश के अब दस साल का समय लगा लिजे मालों 2004 से 2017 कितनी माताओं अपने बैच्चे खोए होंगे 2014 से 2014 कितनी माताओं के लाल बज़ ले हैं इससे बड़ा संतुष क्या होता है और इसलिए राज्य भी हमारा अपना सफलता कि भी करेंगे मैं चाहूँ की कि फुसल करो तो मुझे घिभू मिलेंगे नहीं तो मेरा बीज भी बरबाद हो जाएगा धनंत्री जी मेरे पिता फॉज में थे बच्पन से ही हम कश्मीर जाते रहे हर जर्मी सर्वी की शुक्ती में इस बार मैं जब तुनाव कवर करने गया तो मैंने देखा बारा मुला आनंत नाग ऐसी जब हों पर प्रचार चल रहा था लोग में जहां पर पहले सेना की गाड़ी जब निकलती ती लोग उपर देखते थे खिर्की से कहीं गोली ना चले वहां नेताब खुले में प्रचार कर रहे हो रात को नौ दस बजे तक लाल चौंग खुला है दुकाने खुली में शौपिं हो इसके बाद आप कश्मीर में क्या कि मैं कुछ दिन पहले मेरा कारकम था जम कश्मीजा है कि चाली साथ के बाद इसने बड़ी रेली हुई है कि कॉमेंट क्या होती से सरकारियाद में लाकर बढ़ा दिया आप आप तेश्का भड़ा करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं अब उनके मूँ पर ताने लग हैं और उन्होंने साथ मेरी इच्छा है कि चुनाव फेस्टिवल होना चाहिए चुनाव यह जा करके एक मैंने यारभ करने कल्ग डाल क्या है ऐसा नहीं मैं देख रहा था स्रीनगर में फेस्टिवल का मूर था जी लोग मूँ चाई पला रहा है ते लोग तालिया बजा र अधानति जी आप हमेशा यह कहते हैं कि आप सीख समुदाय के बहुत नजदिक हैं यहाँ पेस्वन मंदिर की तस्वीर भी लगी होगी है जहां हम बैठे हैं लेकिन यह भी हकीकत है कि पंजाब में आपकी लोग परता है बाकी देश में जितनी है उससे थोड़ी कम है और स समुदाय आपको जिस तरीके से देखता है उसमें वो जो गैफ है उसका अपकम करने में काम्याब होएं कि अच्छा होगा या आपकी कोई पंजाबी चैनल हो या आपके पंजाबी लोग हो तो एनालिसिस करें किस देश के सिक्ष समाज के मुल्भूत मुद्दे क्या रहे हैं और किस सरकार ने उन मुद्दों को कैसे एटेंड किया है और फिर लिस्ट नेका लिए भार तो आप हंडेज में हंडेज मार्ग मुझे देए अब हो सकता है मैं उन तक नहीं पहुंच प और इमर्जंसी में मैं सिक्षी के वेश में रहता था अंडरगाउंटा था और मुझे सहाज उत्से मैं यहां दिली में रहता था तो भी मैं कभी-कभी लंगर खाने जाता था इतले नहीं कि मुफद का मिलता है इस एक सद्दा दी एने सद्दा से जाता हूं मैं आज भी मानता हूं जी कि सिक्स समाज ने बहुत बड़ा योगदान के है देश के लिए बहुत बड़ा योगदान के है आज भी वो जहां भी है यह दुरवागी है कि पंजाब में ड्रक्स बहुत फैल गया है वरना वे एक पकासे डिस्प्लिन लाइफ वाले समाज है हम गर्व करें ऐसा समाज है जी मुझे वो स्विकारते हैं नई स्विकारते हैं वो तो उसके लिए तो मैं क्या कह सकते हूं तो तीजे महिलाओं की बात पर मैं आना चाहती हूं क्योंकि कई सारी चीजें हैं जो की गए अब 26 जनवरी की परेड में शुरू में यह कहा गया कि स संसद में आपने अपनी क्याबिनेट में महिलाओं को बहुत एहम पूजिशन्स दिये पर हकीकत यह है कि 33% जिसका असर अभी कुछ दिन बाद दिखना शुरू होगा एक पूरुष प्रधान राजनीतिक सिस्टम है संसद भी है आप कैसे बदलता हुआ देखते हैं कि महिल सब्सक्राइब के लिए उनके सामने भी यह बहुत बड़ा देख तुलनात पर्गूप से सोचने मैं कहता हूं मेरे हाँ प्रेंडेंग विमेन के लिए 26 हब्ते की शुटी है तो ऐसे देखते मुझे हमारे एक पर्सेप्शन बना गया है कि भारत में महिलायने घरे लूप पाये है रियालीटी है नहीं आप भारत का अग्रिकल्टर सेक्टर देखी जी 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 है मैं आज भी कहता हूं अग्रिकल्टर सेक्टर में सिक्स्टी परसंट कॉंपिशन विमेन का है एक्कोनोमिकल एक्टिविटी करती है विमेन लेकिन अब हमारे देश की चबी नहीं बनी सही बात पहुंचे नहीं लोगों में आज भी दुनिया में जो कॉमर्सेल फ्लाइट पाइलर्स हैं फिप्टीन परसंट पाइलोट विमेन भारत की हैं आज अब ये कोई एक रात में तो पाइलोट नहीं बनी होगी इसलिए ये कहना की भारत की महलाओं के साथ ये हो रहा है तो ये जिस पकार की फैमिलिस ने विजीतर पकार की सोच बनी है उसके हम शिकार हो कि लेकिन मैं मानता हूँ हमने दो स्टैप आगे जाना चाहिए कैसे हैं एक तो हमें साइकोलोजिकल बैरियर तोडने के जरूरत है मेरे साथ एजीप के राशपती बैठे ले वे पस्षिम्स वाले इस दिखा रहा हूं ऑपिद के राश्पती ने मेरे इस वह वह तो मुस्लिम दैसके हैं मुझे देखा रहे थे दूसरी बात है कि भाई है जी ट्वेंटी में में विशे लाया विमें डाप्लों विमें लेड डेवलप्मेंट एक बहुत बड़ा साइकॉलोजिकल परिवर्पन है यह है अमार यहां महलाए काम करें तो वो क्या करते हैं आपने देखा हो इस बार मार कर रही है आप लोगा मार नहीं किया दूसरी यह यह योजना का हिस्था है यह अचानक नहीं है वर्ना उनका काम कह रहता था एक डिस लेकर कर आना उसमें गुलदस्ता है तो कोई पुरूस आएगा गुलदस्ता उठाएगा और देगा यह बड़ा बदलाव है यह मुझे म पसंद नहीं है आज मेरे सभाओं को कंड़क करती महला कारे करता है यह यह बरा निरने है परी पार्टी का निरने है विमें लेड डवलोप्मेंट की दिसां में दाता हूं दूसरा हूं कि मैंने गाओं की महलाओं को पहले क्या जिए शेल्फ हेल्फ गुप मडलब क्या पापड बना दो बड़ी बना दो बेश दो साबून बना दो यह अगरवत्ती बना दो आई उन्टो ब्रेक तो मैंने उनको ड्रॉन पाइलट बनाया मुझे मेरी महलाओं सो बाते हुए मैंने तो कभी सिंट चाइकल भी नहीं चलाई थी लिए आज पुरा गाओं मुझे ड्रॉन पाइलट के लुप में जानता है ड्रॉन पाइलट मैं घुजराद में था तो मैंने तए गया बैस सरकार है तो क्या बड़ा पुलिस वान आया तो सरकार आई यह इंप्रेशन है तो मैंने आंगनवाडी और आशा वरकर जो थे उनको मैंने कहां यूनिफॉर्म सरकार देगी इसले निक मुझे वोट के था और मेरा स्विचना थी मैंने फैशन डिजैनर को बुलाए मैंने एर होस्ट्रे से मुझे अच्छे कपड़े च मुख्य मंत्री या कोई भी मिनेश्टर जाएगा तो जो क्यों रहती है रिशीव करने उसमें आंगनवाडी है सरवक्तर रहने चाहिए तो आपको दिखता है वो नहीं बहुत चीचीजे मतलब आप मेरे हाँ डेरी का गाम देती जी मैंने डेरी में ताई किया मैं गुजरत पर था कि मिलक का जो पैसा है वरका पूरुष को नहीं जाएगा विमेन का एकाउंट खुड़ेगा उसके अकाउंट बसका जाएगा और डेली बेली दोहजार करोड उपे डिलीवण उसके वित ¿दोहजार करोड उपर नु oike और मायलाओं के खाते में जयता है अब काशियों मैंने डेरी क्रूप की मना कि डीरी तब इसक चुरूह गी पैसे मायलाओं के जाएगी है पशु वो पानन करें दूद की चिंता वो करें दूद भरने के लिए वो आ जाए और पैसे कोई वो ले जाए नहीं चलेगा मैंने जब भूकम के घर बनाए गुजरत में तो सरकान ने जो घर बनाए वो मैंने महिलाओ के नाम पर रही मिलेंगे पुछ के दम पर नहीं मिलेंगे और यहां में आया जो चार क्रोग घर बनाए बनाए पहला हक महिलाओ रहे गाए फिर मैंने एक नियम किया कि जो स्कूल में बच्चा दाखिल होता है तो पिता का नाम लिखे मैंने माता के भी लिखा जाएगा यह बदल किये हैं आज माता का करनाम भी होता है इस्कूल में बच्चों के दाख फिर पीटा कर नाम ही होता है कि तो आपको एक तो आपकी थोड़ प्रोसेस काम करती है फिर उस्सीय चोटी चोटी के आपको ग्रभ दिश शूरू इताकत नीचे से लानी प्यु Geschäft मैंनेक और इन लिए सूनने जैसा है मैं आपके मिडिया को दिखा नहीं पाऊगे आप लोग इतना कि गुजरात में नया नया मुख्यमंत्री बने के लिए पंचायतों को चुना हुए मैं बूकम के काम में लगा पड़ा था मुख्यमंत्री बनने के बाद मुझे मैसेज आया कि खेडा दिस्ट्रिक के गाउं की पंचायत के सब जो मैं मैंबर है वो मिलना चाहते है है तो मेरे पंचायत मंत्री से मिलवा दिए हैं का कोई काम होगा तो गाउं ने ताय किया कि इस बार प्रधान महिला है तो मेंबर महिला बनाएं तो वह महिला जाती है तो मेरा इंट्रेस्ट हो गया बुलाव भई डाकोर के पास कोई गाउं है छोटा सा तो आए है कि वह कोई 11 मेंबर का भूप कर गए बहने आई और जो प्रधान बनी थी वह साथ आठ्वी कर्षा तक बड़ी थी बागी एक भी पड़ी नहीं थी तो मैंने इसे पूछा था है नहीं बोले हम सब महिलाई चुन कर रहा है तो आपको नमस से करना से और को काम भी था है जब मैंने कवा पांच साल मिले हैं आपको क्या करोगे है आपकी मन में क्या इच्छा ये प्रधान नहीं जो मुझे कहा नहीं दुनिया का कोई एक बटा सकता है उस प्रधान साव प्रधान उसको एकोनोमिकी समझ थी मुझे मुझे उसमें से आइडिया आया तो मैंने फिर चुनाव आया तो मैंने का मैं हम सम्रज गाउं करेंगे वैसे फिलोसोफिकली मैं इससे परिचित था क्योंकि विनोबा भावे उनके एक साथी ते डॉक्टर द्वारगा जोसी तो मेरे गाउंके थी और वो उनकी पत्नी रतन बैंज मेंस स dabei तो मैंने उनका भास्तने के साथ मुझे ये आद passionate को सुना था द्वारbbe निकिस के लोगसे नहीं होते तो बैर सब्सक्रक्रेंसन प्रूजा नहीं होता है ये गाउंने जिना होता है न तो गाउं दूब बढ़ जाता है बेटी भी बहुत देता है क्योंकि उसको वोट ने किया तो बोले गाउं में सहहमति का चुनाव होगा जो गाउं सर्वसहमति से चुनाव करेगा उस गाउं को मैं पांच लाख रूपया एक्स्टा दूंगा विकास के लिए क्योंकि मेरा प्रिंटिंग विंटिंग सब खर्चा खतम हो जाता फिर मुझे विचारा आइडिह जो गाउं सब किसम उस Nepal आई करेगा उसको कि साथ लाख सुगा फिर मैंने कह आए जो गाव मैं सबकिसम्हें होगी तो वहां कर जो गवर्मेंट प्रदान जिस जा जिस गाव में महिला आप और बता तो इतना बढ़ियां परफॉर्म करती है और चोटी-चोटी चीजों को करना परता है मुझे आदे जिस दिन ओबाम आये तो राश्पदी भावन में उनके सम्मान में सब महिलाए खड़ी थी जोड़ा परेड होती है तो और उनको लीड करने वाले महिला थी तो मुझे मालूम है मैं अपने देश को कैसे तो कहां क्या प्रफ्दू करना है लिए तो विख्षित भारत के दो मुल्भूत अधार में देखता हूं एक इस्टन इंग्या जहां संपत्वि बहुत हैं गरीबी सर्फ से ज्यादा अब मेरा पुर्वियुत्र प्रदेश, मेरा विहार, मेरा जारकन, भांगाल, उडिसा, एकोनोमिक लिया कर मैं इसको ताकन, मैं पस्चिम के बराबर भी लिया हूँ ना, पस्चिम मतलब गुजरात, महाराश्य, गोवा, पंजाब, पुरा संपधी है, तो मेरी नेचरल और दूसर मेरी महिलाओं की शक्ति, यह दो ऐसे एरिया हैं जिस में फरपूर्ट पोटेंशल में देखता हूँ, और वो मेरे 2047 का सबसे बड़ी सफलता का मेरा, यही मुझे परणाम देंगे, और मुझे परणाम मिलेगा, इसी से जोड़ा मेरा अगला सवाल भी है सर आप से, क्योंक लेकिन आप महिलाएं अपने दिमाग से वोट कर रहे हैं, मैं भी हेलिकॉप्टर से सो सीटो पर गई, तो बशीर हाट पहुंची जारे खाप पौत्रों को आपने टिकट दिया है बीजेपी की तरह से, बाका, बहराइच, बारमती, गड़वाल, कहीं जाई, आपने कई घर कैसे प्रीवीज देते हैं कि महिलाओं को हम अपनी तरफ कर लिए तो जीत और जहां पर उनका वोट जा रहा है, उसी की सरकार बन रही है, इसको आप किस तरह से देते हैं, बैसे इसमें महिला वाला विश्य नहीं है, मुद्दा यह है कि पूलिटिकल पार्टियों ने हैं, चुनाव जीतने के लिए खजाने खाली करने चाहिए गया, क्या मुझे खजाना लूटाने का अधिकार है क्या, मुझे एमपाउर्मेंट के लिए उजनाए बनाने का हक है, लेकिन चुनाव है कि मैं लूटा दू, यह तरीका कितना उचीत है, यह सोचने का विश्य है, और दुनिया में जिन जिन देशों की यहालत हुई है, तो हमरे पास उदान है, क्यों हमने, अब अब देखिये क्या होता है, आप एक शहर में मैट्रो बनाते हैं, और उसी शहर में चुनाव जितने के लिए कहते हैं, हम महिलाओं को बस में फ्री ले जाएंगे, मत्ब आपके म तो मैट्रो वाइबल नहीं होगी, अब भविष में मैट्रो बनेगे जहें वनेगे, चिंता यह है, इस रूप में कोई चिंता चर्चा नहीं करता है, अब हम पुलिटिकल तू तू मैं में पे चले जाते, मुझे नहीं कर लाइज, मैं ठूब बात करता हुँ, कि आप इसक से कांड क्या हुआ एक ट्राफिक को भी प्रॉब्लम किया अपने मुपतका कर दिया और इधर मैट्रों आपने खरी कर दिया अब वो मैट्रों कैसे आगे बढ़ेगी देश कैसे आगे बढ़ेगा देश की राजनीती से अगर एक मिनेट चले हम बाहर मिकलकर ग्लोबल ऑडर क बात करें तो इस वक्त दुनिया की निगाहें भारत भारत की चुनाव पर इस वक्त रूस और अश्या की लड़ाई चलती जा रही है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही इसरेल और हमास की लड़ाई चल रही है इरान के साथ तनाव बढ़ रहा है पिछले पांच साल में भारत की जो comprehensive national power है काफी बढ़ी है भारत क्यारी नंबर के अर्फिवस्ता से पांच के नंबर पर अगले पांच साल में ग्लोबल हाई टेबल पर आप भारत का रोल क्या देखते हैं हम इस हिसाब से चीजों को कौन देखते हैं मुलभूत बात क्या है अब तक हम क्या सोथ पेते हैं हमारा नेरेटीव यह था सब इससे इतने धूर है हुआ हम उससे इतने धूर है तो दुनिया में कॉम्पेटिशन शुरू हुई कि निकट कैसे जाए इसके पहले दूर रहने की कॉम्पेटिशन होती तो सब लोग निका तानी की स्परधा चल देखी है अब देखे कल मेरा इरान में बहुत बड़ा निर्ण हुआ है एगर्मेंट हुआ है वह हिंद्स्तान क अख्मारों की हिड्लाइन न्यूज है टीवी मेडिया की 24 घंटे की है और मेरा मिनिस्टर का चाबाहर थे इरान में थे चाबाहर पहुट का मेरा फाइनल एगर्मेंट हुआ यह बहुत बड़ा काम है जी सेंट्रल एस्या से जुड़ा हुआ हुआ मेरा इकानोमिका बहुत बड़ा काम हुआ है लेकिन पता नहीं यहां अब हैटेबल हैटेबल क्या होता है जी सारी लड़ाई को के बीच मेरा चाबाहर का एगर्मेंट हो जाता है तो मेरे पहली बस्तुए दूसरा किसी तीस दें के आधार पर हम अपने नेड़े ने करेंगे थी हम देने हमारे लिए करेंगे फ़लाने को बुरा लगेगा तो इससे बात करूंगा तो क्या को जी नहीं मैं सबसे बात करूंगा राश्पति पूतीन मेरी अगर भरपूर तारीख करते हैं इसका मटलब यह न जो सम्मान करेंगे भी कम से को एक ऐसा मितन है जो वैसे साब बताता हैं कि यूद्ध को भी मुझे पर इतना ही भरोसा है भारत पर मुझे नहीं यहां भारत पर भरोसा है बहुं कुछ तो भी यह सहीं बता और आज तक हम एससे ही आजी है अजय मैंने अभी गाजा में गाई ये इनको कि कम से कम रमजान में गाजा में बंबार्डिंग हम ले ना करें और उन्होंने पालन करने का भरपूर प्यास किया आखिर आखिर में दो तीन दिन लड़ाई हो गई लेकिन मैंने स्पेशल एन्वाई भीजा था यहां तो आप मुझे मुझे मुसलमानों के लिए करके गेल रहते हैं लेकिन मोदी गाजा में रमजान के महने में अब मैं इसकी पबिसिटी नहीं करता हूँ लेकिन क्यों ने प्रयास किया होगा पर नम सहीं मिला तेकि मैंने भी प्रयास किया देश्ट भारत ने भी किया तो इवन तो मेरा आज भी पर स्टाइन के साथ उतना ही निकटनाता है जितना जाता है इसराइल गया हूँ हमारी फ्रेशन क्या थी इसराइल जाओ पालेस्टाइट जाओ सेक्लरिजम करके वापिस आओ अगर नादिंग दो मजह डौंग करने की ज़रोब नहीं है इस्राइल गया मैं पैलेस्टीन जाओंगा तो मुझे यहां से गाँ कि आगे हैं कि तो जोडन के राश्प्रद्जी को पता चला जोडन से उकर के जाने वालों पर लेश नहीं है अब वह मुदी जी कि आप ऐसे नहीं जा सकते हैं मीरे ही मेरे ही हली कोफर में जाएंगे मेरे घर खाना खा के जाएं। ने कि घर घया। बैठें उन जबुक्स लेकिन हली कोफर जॉर्डन का है, डेश्टिनेशन पलिस्टाइन और मुझे एसकोर्ड कर रहे ते इस्राइल के फ्लाइट देखिए आप अगर दुनिया में अप्टीनों की दुनिया अलग लेकि मोदी के लिए आसमान में सब साथ मैं मानता हूं यह सब तब होता है जब आपके इरादे नेख हो अपके प्रती विश्वास हो और चोरी चुपी नहीं अमेरिकन को मैं कहे करके मुझे होगा तो मैं छुपाता नहीं हो और मैं अपने टम्स पे मेरे देश के चलाता हूं जी सर आप भारत के तो सबसे लोग प्रियनिता हैं ही अब दुनिया के भी सबसे लोग प्रियनिता हैं और चीर्ष पर बने रहना जैसे कहते हैं अंगरेजी मेट्स आलवेज वेरी लोनली at the top और शीर्ष पर बने रहना का अपना एक दबाव भी होता है बहुत आप कभी उस दबाव को महसूस करते हैं आप जब परिक्षा पे चर्चा करते हैं तो बच्चों को बताते हैं कि कैसे स्ट्रेस को दूर रखना है कभी आपके साथ भी ऐसा ऐसा दबाव आप फील करते है होता कह जी आप लोगों का प्रॉब्लेम यह है कि आप उस दुनिया में जीए हैं पले बड़े हैं तो आपके पास हर चीज के उधान वही है मैं उस दिनिया का इंसानी नहीं जीए आप मुझे अलग केस समझे व्यावार जीवन के जितनी चीज़ें आप देखते हैं मैं उ इसलिए मेरे जीवन में कोई चीज यह मोदी यहां बैठा है या मोदी लिटर बना है लो नतिंग तू भारत बना है मैं शायद निमीत हूं और इसलिए किरपा करके और मैं इसे बहुत विरक्त मैं अलित्न हों जी कोई लेना देना नहीं जी इस वक्त जितने भी लोग इस इंटर्व्यू को आज तक को इंडियाड़े पर देख रहे हैं मेरे साथी यह मानिंग बहुत सॉलेड सवाल हो सकते थे आप से पूछे गए आपने किसी यही मेरा आप लोगों से सिकायत है यह मुश्किल सब्द आपका आपका नहीं है एक एको सिस्टिम ने आप लोगों को डरा करके रखा हुआ है और आप लोग बुजदिल की तरह डरे हुए हो उनके एजंडा से लिए सवा पूछता हूं मुझे इस दिलों में कुछ और पड़ा हुआ है उनके अनुभा कुछ और है लेकि एको सिस्टेम ऐसे सवाल बना करके खड़े कर दिये कि आप तब तक पत्रकान नहीं है आप तक नीट्रल नहीं है जब तक यह पूछे नहीं इस मुसीबत से मुझे आपको निकालना है वो काम भी मैं करूंता है जब आप गुजरात के मुख्य मंतरी थे आप कई मर्तबा आपका इंट्र्व्यू करने का मौका हम लोग को दिया करते हैं अब जब आप प्रेस प्राइम निस्टर बने हैं तो आप प्रेस कॉन्फरेंस नहीं करते हैं और कुछ भी मत करो यार इनको समाल लो अपनी बात बता दो देश में चल जाएगी मुझे उस रास्ते पर नहीं जाना है मूझे महनग करनी है यह घरिब के घर कर करता है हैं मैं भी च्रिणान्दोन में प्रीते कालते काल्गे फोटो निकाल आ सकता हूं कि एक छोटी यह द्राहर स्याइस नहीं करता हूं मैं एक नए भर-कल्चर को लाए हूं. उस कल्चर को सही लगे पर मीडिया रही परस्तू करे, ना लगे तो ना करे. दूसरी बास है, मैं जवाब दे हूं पार्लामेंट को, मैं सब सवाब देना के लिए ट्यार हूं. तिसरी बात करता हूं कि मीडिया आज वो नहीं है जो पहले था पहले मैं आज तक से बात करता था लेकिन अब दर्सक को मालूम है मैं राहू से बात कर रहा हूं कौन राहू तो इसने परसो यह ट्विच किया था मतलब यह तो मोदी के फिवल में लिखता है मतलब यह तो वही बात करेगा तो आज मीडिया एस सच सेपरेट एंटिटी रही नहीं है आप भी अनेक लोगों की तरह आपने व्यूर लोग जान चुके हैं तो वो स्थिति आपकी बनी नहीं है पहले मीडिया फेश्टलेस था उसका कोई चहरा नहीं था मेडिया में कौन ल लुटित दिखने वाले की वीचार क्या है कोई लेना देना लोग मानते थी हैं कैना आलीस है आज वह स्तिति नहीं है तीसरी बात हैं पहले कॉम्निकेशन का एकी सोर्था वीडिया के बिना कर आप जाही नहीं सकते हैं आज अखिर कर आपको जनता को बात करनी है तो कॉम्म कि में जब गुजरात में था तो मेरी पब्लिक मीटिंग जो होती थी तो पब्लिक मीटिंग में मैं पूछता था ऐसे करके देखता था अरे फिर मैं पूछता था क्यों भैई ऐसा कार्दम बढाया है को काले जंडे वाला नहीं जिता है भैई दो-तिन काले जंडे वाले रखो तो कल अकबार में चपेगा कि मुझी जी हाए थे देख लोगों ने काला जंडे दिखाय तो कम से कम पकातों चलेगा मुदी जी आए थे काले जंडे बिना मेरा सभा कोन पुछेगा, शाम एक दस साल है भाषन की गुजरात में, डेली म मेरे गाउं के लोग मिलने आए मेरा अभिन्दन करने आए तो बोले हमारे गाउं मेरे मंगल को किसी को भी एंट्री थी तो मैंने कहा नहीं हो सकता नहीं बुलिए साव हो गई मैंने तो ऑपार ना तीवी पर आए न अखबार में आए नहीं बताएं कि चुशी कैसे हो गई है हो गया है उसाब में ऐसे जिया हूँ आपके कटार्श और आपके वन लाइनर्स याद रहेंगे अपनी विरासत आप कैसे पीछे छोड़ना चाहते हैं देखिए मुझे एक सवाल पहले भी एक बर कैसे ने पूछा था यूके में पूछा था हिएए मैं हरान हूं जिए जो इंसान देश के लिए जी रहा है कि वो खुद के लिए क्यों सोचेगा इस को मानता हो मेरे मुझे इतिहासमक कोई याद करें इसके लिए मैं काम करता ही नहीं veggie कोई याद करें तो मेरे कश्मीर में 40% के सब्सक्राइब करें कि जिनका यह कहना है कि वह धर्म के आधार पर कोई भेद्भार नहीं करते लेकिन धर्म के आधार पर आरक्षण भी नहीं होने देंगे और जब तुष्टी करण की राजनीती होगी तो कुछ भी बोलने में उन्हें संकोच नहीं होगा विपक्ष के खलाब बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रधानवंति नरेंद्र मोदी जी ये साक्षातकार हमें देने के लिए व्यस्ता के बीच में चलिए बहुत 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 धन्यवाद इसी के साथ इस इंटिव्यू में इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें आज तक